hello student, इस video mein class 12 इतिहास यानी हिस्ट्री के जितने भी स्टूडेंट हैं और इस बार 6 मार्च 2024 के board exam में इतिहास का पेपर देने वाले हैं, तो हम उनके लिए लेकर आए इतिहास का एक viral model paper जो पूरा सोल्यूशन के साथ मैंने हल करके आपको बताएंगे और ये भी बताएंगे कि पेपर आपका 6 मार्च को कैसे पूछा जाएगा। अलग-अलग पैटर्न होता है हर एक सब्जेक्ट का, सेम उसी प्रकार से आपका इतिहास का भी पैटर्न है अलग और उसी तरीके से आपको पेपर मिला जाएगा। 6 मार्च को पेपर दिया जाएगा, जिस तरह से आज के इस video में हम आपको बताने वाले हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये मॉडल पेपर है और इसका मैं पूरा सोल्यूशन करके आपको बताऊंगा, पूरा हल करके बताऊंगा और सारी चीज़ें बताएंगे कि कैसे आपको पेपर को हल करना है board exam में। viral paper है, इसमें बताए गए एक एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके 6 मार्च के पेपर में पूछे जा सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये मॉडल पेपर है, तो पूरा सोल्यूशन के साथ में बताएंगे। बाद में देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर जो निर्देश दिया हुआ है इसको ज़रूर आप लोग पढ़ लीजिएगा, क्योंकि प्रश्न का जो उत्तर देना है आपको इसी के हिसाब से देना है। जितने शब्दों में पूछा गया उतने में ही दीजिएगा। आपके इतिहास में 10 बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाते हैं, तो पूरे बुक से ही पूछे जाएंगे, बाहरी तो पूछा नहीं जाएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए, और इसी तरीके से आपका 6 मार्च को पूछा जाएगा। देखिए बहुविकल्पीय प्रश्न स्टूडेंट खंड का है, खंड का से शुरुआत है और अड़ा तक जाएगा। यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है। देखिए एक नंबर का आपका क्वेश्चन है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये एक नंबर का क्वेश्चन है। और सबसे फर्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है कि महबूब ए इलाकी किन्हें कहा जाता है, महबूब ए इलाकी किन्हें कहा जाता है ये आपको बताना है। तो इनमें से निजामुद्दीन औलिया हो जाएंगे राइट आंसर, यानी पहले का सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसी तरीके से आपका क्वेश्चन बैंक जो बुक है उससे ही आपका पूछा जाएगा। तो हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का भी video बना दिया है, नहीं देखा है तो जाकर जरूर देख लीजिएगा। दूसरा देखिए यहाँ पर, देखिए दूसरा है हम्पी को राष्ट्रीय महत्व के स्थल के रूप में, यहाँ पर देखिए हम्पी को राष्ट्रीय महत्व के स्थल के रूप में मान्यता कब मिली। तो जो दूसरा आपका क्वेश्चन है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा 1976 में इसको मान्यता मिली थी। तीन नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, देखिए इतिहास का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका पेपर है, viral paper है, पूरा आप लोग भी सॉल्व कर देंगे हमारे साथ में, तो आपकी तैयारी का अंदाज़ा लग जाएगा। और सेम इसी प्रकार से स्टूडेंट मैं गारंटी लेता हूँ 100% कि सेम इसी तरीके से आपको 6 मार्च को पेपर देखने को मिल जाएगा। बस क्या फ़र्क होगा, क्वेश्चन चेंज होगा, क्वेश्चन जो चेंज होगा वो आपके एग्जामिनर के द्वारा चेंज किया जाएगा और आपकी बुक में ही उसका आंसर होगा। और आप लोगों को मैं तैयार करा देता हूँ आंसर, तो तैयार करके जाइए और उसका आंसर आप लिख दीजिए। तीन नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर, नुस्खा ए दिल कुशा, यहाँ पर देखिए नुस्खा ए दिल कुशा के लेखक कौन है, तो इसके जो राइट आंसर हो जाएंगे ये आपके हो जाएंगे भीमसेन सक्सेना, यानी तीन नंबर का आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं video को रोककर। अगला क्वेश्चन है हमारा चार नंबर, देखिए संथाल विद्रोह कब हुआ था, काफ़ी बार हमने बता दिया है, पेपर में ये आपका पूछा जाएगा। तो ये आपका अट्ठारह सौ छप्पन से 1855 से छप्पन ईस्वी के बीच में, यानी एक साल के गैप में जो था उसी में संथला संथाल विद्रोह हुआ था। तो चार नंबर का भी राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए पांच नंबर क्वेश्चन, लखनऊ में, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में, देखिए लखनऊ में अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व कौन कर रहा था? तो वो आपके कर रहे थे बेगम हजरत महल। कुंवर सिंह बिहार के हैं, तो बिहार वाला भैया कोई आंदोलन था, हमने बताया था, आप लोगों को पता होगा। छह नंबर क्वेश्चन देखिए, इतिहास से ये भी जुड़ा है, दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ? दिसंबर जो उन्नीस सौ उनतीस है कांग्रेस का जो अधिवेशन ये कहाँ पर हुआ? तो छः नंबर का आपका वी राइट आंसर हो जाएगा, जो कि यहाँ पर देखिए छः का वी हो जाएगा, लाहौर में हुआ था, जो कि पंजाब की पहली राजधानी हुआ करती थी लाहौर। लाहौर में उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। उसके बाद में देखिए सात नंबर क्वेश्चन, ये देखिए सात नंबर क्वेश्चन है, पृथक निर्वाचिका का बनाए रखने की, जो पृथक निर्वाचिका इसको बनाए रखने की सशक्त दलील किसने पेश की थी? तो जो सशक्त दलील पेश की थी स्टूडेंट वो डी हो जाएगा। यहाँ पर देखिए बीपी पोकर बहादुर ने किया था, और इसका क्वेश्चन का आंसर हमने गूगल पर भी सर्च किया तो वहाँ पर लॉर्ड मिंटो दिखा रहा था। आपके हिसाब से सात नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जिन भी स्टूडेंट ने अपने इतिहास के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को तैयार किया होगा उनको इसका आंसर पता होगा। और आप लोग क्या है ये पेपर को सॉल्व कर लीजिए, इसको हम क्या है टेलीग्राम पर भी अपलोड कर देंगे, तो जाकर वहाँ से भी डाउनलोड करके आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो सात नंबर जो क्वेश्चन है इनमें से डी राइट आंसर हो जाएगा, देख सकते हैं। पेपर को स्टूडेंट पूरा हल कीजिएगा, इससे आपका अंदाज़ा लग जाएगा कि आप सौ में से कितने नंबर के लायक हैं इतिहास में, अभी तक आपने इस इतिहास की तैयारी की होगी। तो आठ नंबर क्वेश्चन है, लोथल स्थित है, तो लोथल आपका भैया गुजरात में है, आठ का आपका वी राइट आंसर हो जाएगा। नौ नंबर क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? तो वो अर्थशास्त्र के लेखक आपके चाणक्य, यानी जिसको हम ब्रैकेट में कौटिल्य भी कहते हैं, तो ये लेखक थे। उस तरह से देखा जाए class 12 अर्थशास्त्र जो कि इकोनॉमिक्स है उस, उसमें एडम स्मिथ हो जाएंगे। तो यहाँ पर नौ का आपका वी राइट आंसर हो जाएगा। दस नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है, ये देखिए दस नंबर क्वेश्चन है, वीवी लाल ने वीवी लाल ने मेरठ उत्तर प्रदेश के हस्तिनापुर नामक गांव का उत्खनन कब किया? इसका जो उत्खनन किया था डियर स्टूडेंट वो किया था उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में, उन्नीस सौ इक्यावन बावन राइट आंसर हो जाएगा, जो कि दस का भी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट, हमने दस ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन था पूरा सॉल्व करके बता दिया है। आपके इतिहास की बुक से ही लिया गया ये सारे प्रश्न हैं, जाकर अपने क्वेश्चन में और अपने बुक में मिलाएंगे, इसका आंसर आपको ईजिली मिल जाएगा। ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं रहेगी, लेकिन आपको अंदाज़ा लग जाएगा। बहुत ही ईजी ईजी क्वेश्चन है, आपको ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद में देखिए अब खंड खा आ गया है, यहाँ पर देखिए खंड खा आ गया है, जिसमें पांच हमारा क्या है अति लघु उत्तरीय प्रश्न होगा, जो कि दो दो नंबर का प्रत्येक प्रश्न है, पांच क्वेश्चन होगा। तो इसका भी मैं आंसर आपको देने वाला हूं। देखिए अति लघु उत्तरीय प्रश्न है खंड खा में सबसे जो कि ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, उस तरह से देखा जाए बहुविकल्पीय की दृष्टि से तो देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, अलवार एवं नयनार के विषय में आप क्या जानते हैं? तो उत्तर के साथ में बताएंगे। देखिए अलवार वैष्णव भक्त थे, किसके थे? वैष्णव भक्त थे। इनकी संख्या बार बारहवीं थी, यहाँ पे देखिए बारहवीं थी। इनमें यहाँ पे देखिए तिरुमेगई पे, पेरिये, तिरुमेगई पेरिये, फिर अंडा, यहाँ पे देखिए अंडाल, फिर नाम नामना नामना लवार प्रमुख थे। नयनार शैव भक्त थे, इनकी संख्या तिरसठ थी। इसमें अप्पार, तिरुज्ञान और यहाँ पर देखिए संबंदर, सुंदर मूर्ति आदि उल्लेखनीय थी। ये अलवार एवं नयनार के विषय में आप क्या जानते हैं इसके बारे में है, इतना आप लोग लिख दीजिएगा, दो नंबर आपका मिल जाएगा। उसके बाद में देखिए यहाँ पर बारह नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया है, विजयनगर की भौगोलिक स्थिति की किन्हीं दो विशेषताओं को बताइए। जो विजयनगर है ना, इसकी दो भौगोलिक स्थिति के बारे में आपको बताना है और उत्तर के साथ में हम आपको बताएंगे। देखिए विजयनगर की भौगोलिक स्थिति की दो विशेषताएं निम्न प्रकार हैं। सबसे पहला विशेषताएं देखिए क्या है, ये देखिए ये साम्राज्य अनेक पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य स्थित है, ये सबसे पहला हो गया। दूसरा हो जाएगा आपका, इसके आसपास ग्रेनाइट की सुंदर पहाड़ियाँ थी जो शहर के चारों ओर से क्या है करधनी के सामान घिरे हुए थे। और विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी स्टूडेंट, बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा, खासकर बहुविकल्पीय में, तो तेरह सौ छत्तीस में हुआ था। किन्होंने किया था? हरिहर और बुक्का नाम ही भैया दो व्यक्तियों ने किया था विजयनगर साम्राज्य की स्थापना। तेरह नंबर क्वेश्चन है, पावक कौन थे? तो पावक के बारे में देखिए, पावक वे लोग थे जिन्हें जमीन के बदले सैन्य सेवा देनी पड़ती थी। असम में आरोम राज्यों में अपने पायक होते थे। यानी पायक का अर्थ होता है कि जमीन के बदले क्या होते थे, जो जमीन दे देते थे उनको भैया पायक नहीं होना पड़ता था, यानी उनको सेवा नहीं करनी पड़ती थी। लेकिन जो नहीं देते थे, एक प्रकार से कहते हैं ना कि किसी कार्यों में हेल्प कराना या किसी क्या जो पूजा पाठ वगैरह है वहाँ पर क्या आप लोग क्या पैसे नहीं दे पाते तो वहाँ पर आप जाकर हेल्प करा दीजिए। सेम वही प्रोसेस पायक में भी था। यहाँ पर देख सकते हैं उत्तर में कि पायक वही लोग थे जिन्हें जमीन के बदले सैन्य सेवा देनी पड़ती थी। असम में आहोम राज्यों में अपने पायक होते थे। तो इसका भी राइट आंसर हमने दे दिया है। अगला देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर देखिए, संथाल लोग राजमहल की पहाड़ियों में कैसे पहुंचे? जो संथाल लोग हैं ये राजमहल की पहाड़ियों में कैसे पहुंचे, इनके बारे में बताना है। तो उत्तर देखिए, ब्रिटिश अधिकारियों ब्रिटिश अधिकारियों की नीति कृषि भूमि का विस्तार करके कंपनी के राजस्व में वृद्धि करने की थी। संथाल जंगलों को साफ करके स्थायी खेती करने के लिए तैयार थे। अतः ब्रिटिश अधिकारियों ने संथालों को जमीनें देकर क्या है, राजमहल की लट, यहाँ पर देखिए राजमहल की तलहटी तलहटी में बसने के लिए तैयार किया। तो संथाल लोग राजमहल की पहाड़ियाँ में कैसे पहुंचे, इनके बारे में बताना था। संतान लोगों के बारे में हमने बता दिया, पर संथाल होना चाहिए शायद। कंप्यूटराइज में यह गड़बड़ हो जाता है स्टूडेंट, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। उसके बाद में देखिए पंद्रह number question, cabinet mission Bharat कब आया, इसके बारे में आपको बताना है। और इसी तरीके से आपको आंसर मिल जाएगा, यानी आंसर आपको इसी तरीके से कॉपी में लिखना है। इतिहास में कॉपी कैसे लिखी जाती है, नहीं देखा वीडियो आप लोगों ने तो जाकर जरूर देख लीजिएगा। देखिए उत्तर देखिए, कैबिनेट मिशन 1946 में भारत आया। इस मिशन ने कांग्रेस और मुस्लिम लीग को एक ऐसी संघीय व्यवस्था पर राजी करने का प्रयास किया जिसमें भारत के अंदर विभिन्न प्रांतों को क्या है, सीमित स्वायत्तता दी जा सकती थी। यद्यपि कैबिनेट मिशन का ये प्रयास विफल रहा। किसका प्रयास विफल था? कैबिनेट मिशन का ये प्रयास जो बेसिकली विफल था। तो दो नंबर इसमें भी मिल जाएंगे। पांच आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न था, पांचों का हमने आंसर आप लोगों को बता दिया है। अब देखिए यहाँ पर हमारा खंड गा आ जाता है, ये चार पांच भागों में डिवाइड है इतिहास। तो खंड गा आ गया है जो कि लघु उत्तरीय प्रश्न है और ये छह क्वेश्चन पूछा जाता है, प्रत्येक प्रश्न आपका पांच नंबर का होता है। छप्पन छह तीस नंबर आपको इसमें मिल जाएंगे और इसका आंसर भी आपको काफ़ी ही एक प्रकार से बेहतरीन तरीके से इसका आंसर देना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं पाँच नंबर का एक क्वेश्चन है। देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया है और बैकग्राउंड में आपको काफ़ी अननोन वॉइस सुनाई दे रही होगी, तो इसको प्लीज़ आप लोग इग्नोर कीजिएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन देखिए, सूफी मत के उदय के कारणों का वर्णन कीजिए। जो सूफी मत है इसके उदय के कारणों का वर्णन हमें करना है। उत्तर देखिए, भारतीय इतिहास में मध्यकालीन युग प्रारंभ से ही संघर्षों का युग कहा जा सकता है। इस्लाम के आगमन के बाद इस देश की जनता एवं शासकों के लिए अनिवार्य था कि परस्पर सहयोग और समन्वय की भावना को महत्व दिया जाए। इस विचारधारा के परिणाम स्वरूप कबीर, नानक आदि संतों का क्या है प्रादुर्भाव हुआ था प्रादुर्भाव हुआ था परंतु सच्चाई यह है कि उनके मुसलमान होने पर भी क्या है होने पर भी उनकी सामाजिक तथा धार्मिक अस्वस्थता में में कोई खास परिवर्तन नहीं आया। तथ्यों को अनदेखा करने के कारण उलेमा वर्ग ने समय की पुकार का एहसास नहीं किया। सच तो यह है कि सूफी मत और सूफियों ने ही इस्लाम को बदल बदलते हुए सामाजिक तथा धार्मिक वातावरण में रहने की शक्ति प्रदान की थी। तो जो हमारा सूफी मत के उदय का कारण था वो यही कारण था स्टूडेंट, देख सकते हैं 16 नंबर क्वेश्चन का आंसर हमने आपको बता दिया है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग क्या है वीडियो को आराम से रोक लीजिए और आप लगा सकते हैं अंदाजा कि किस तरह से हमें क्वेश्चन का आंसर 6 मार्च के पेपर में देना है। तो इसी तरीके से आपको पेपर में देना है आंसर, और बहुत ही ईजी तरीका है, आपको ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर 17 नंबर क्वेश्चन, देखिए स्टूडेंट 17 नंबर क्वेश्चन है, तुंगभद्रा नदी की तटीय पहाड़ियों की धार्मिक महत्व को समझाइए। तुंगभद्रा जो नदी है इसके धार्मिक महत्व को आपको समझाना है। देखिए ये भी आपका 5 नंबर का क्वेश्चन है। उत्तर देखिए, स्थानीय मान्यताओं के अनुसार तुंगभद्रा नदी के तट से लगे शहर के चट्टानी उत्तरी भाग की पहाड़ियां रामायण में उल्लिखित बाली और सुग्रीव के वानर राज्य की रक्षा करती थी। इन पहाड़ियों में विजयनगर साम्राज्य की पूर्व, यहाँ पर देखिए पूर्वकालिक जैन मंदिर भी मिले हैं। दूसरे शब्दों में ये क्षेत्र कई धार्मिक मान्यताओं से संबंधित था। इस क्षेत्र में मंदिर निर्माण का एक लंबा इतिहास रहा है जो पल्लव, चालुक्य, होयसाल तथा चोल वंशों तक जाता है। मंदिर शिक्षा के केंद्रों के रूप में कार्य करते थे। शासक और अन्य लोग मंदिर के रख रखाव के लिए भूमि या अन्य संपदा दान में देते थे। अतएव मंदिर महत्वपूर्ण धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक तथा आर्थिक केंद्रों के रूप में क्या है, विकसित हुआ। तो जो क्वेश्चन पूछा गया था हमारा, तुंगभद्रा नदी की तटीय पहाड़ियों की धार्मिक महत्व क्या थी, वो यही धार्मिक महत्व थी, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन के आंसर में। हालांकि ज़्यादा नहीं है, 50 शब्दों में इसका आंसर आपको दे देना है। 50 शब्दों में और 50 शब्दों से थोड़ा ऊपर भी दे देंगे तो आप एग्जामिनर जो हो जाएगा संतुष्ट हो जाएगा स्टूडेंट। हमने कॉपी वाली वीडियोज में आपने बताया है कि किस तरह से आपको कितने वाला, यानी जो क्वेश्चन है अति लघु उत्तरीय, लघु और विस्तृत कितने शब्दों में लिखना है, किस तरह से लिखना है, सारी चीज़ें हमने इतिहास की कॉपी वाली वीडियोज में आप लोगों के लिए बना रखा है, तो जाकर ज़रूर देखिएगा। उसके बाद में देखिए 18 नंबर क्वेश्चन, ये देखिए 18 नंबर क्वेश्चन है, अकबर के शासन में भूमि के वर्गीकरण का उल्लेख कीजिए। अकबर के शासन में भूमि का वर्गीकरण हमें करना है।
यहाँ पर देख सकते हैं पाँच नंबर का क्वेश्चन है। उत्तर देखिए, अकबर के शासन में भूमि के वर्गीकरण के मापदंड का आइन में निम्नवत वर्णन किया गया है। अकबर बादशाह ने अपनी गहरी दूरदर्शिता के साथ जमीनों का वर्गीकरण किया और हर एक ब्रैकेट में देखिए वर्ग की जमीन के लिए अलग-अलग राजस्व निर्धारित किया। पोलज वह जमीन है जिसमें एक के बाद हर फसल की सालाना खेती होती है और जिसे कभी खाली नहीं छोड़ा जाता है। फिर परोती वो ज़मीन है जिस पर कुछ दिनों के लिए खेती रोक दी जाती है ताकि वो अपनी खोई ताकत वापस पा सके। फिर चचर वो ज़मीन है, चचर क्या है, वो ज़मीन है जो तीन या चार वर्षों तक खाली रहती है। फिर बंजर, बंजर वो भूमि है जिस पर पाँच या उससे ज़्यादा वर्षों से खेती नहीं की हो गई। यानी सारी चीज़ें हैं जो अकबर की भूमि का वर्गीकरण करती हैं। उत्तर में आप देख सकते हैं और आंसर भी हमने काफ़ी ज़बरदस्त आप लोगों को बताया है। देखा जाए तो इसका आंसर बुक और क्वेश्चन बैंक में बहुत बड़ा दिया हुआ है, लेकिन हमें उतनी लिखने की आवश्यकता नहीं है जितना हमने मॉडल पेपर में बताया है, इतना ही आपको लिखना है। तो इतने में ही लिखिएगा। और मॉडल पेपर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यूट्यूब पर आपको कोई नहीं बताएगा मॉडल पेपर पूरा सॉल्व करके, सिर्फ आपको हमारे चैनल पर मिलेगा। और मैं पूर्ण रूप से हर एक सब्जेक्ट के जो आर्ट्स के हमारे स्टूडेंट हैं उनकी मैं पूर्ण रूप से तैयारी करा रहा हूँ। काफ़ी अच्छा स्टूडेंट स्कोर कर रहे हो और आप भी काफ़ी अच्छा स्कोर करोगे। बस आप हमारे बताए गए तरीकों को फॉलो कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग मॉडल पेपर को हल कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप, आप हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक का वीडियो भी देखिए। तो जो अठारह नंबर क्वेश्चन था इसको भी हमने बता दिया है। अगला क्वेश्चन देखिए उन्नीस नंबर, ये देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी के स्वतंत्रता आंदोलन के चार कारण बताइए। हमें क्या है बेसिकली चार कारण बताना है, तो उत्तर देखिए अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी के स्वतंत्रता आंदोलन के चार कारण निम्नलिखित हैं। यहाँ पर देखिए सबसे पहला है, अंग्रेजों ने आर्थिक दृष्टि से व्यापार और हस्त उद्योगों को काफ़ी चोट पहुंचाई थी। दूसरी यहाँ पर देखिए, दूसरी कंपनी का शासन कुशासन और भ्रष्टाचार पर आधारित था, भारतीयों को उच्च पदों पर नियुक्त नहीं किया जाता था। उसके बाद में देखिए तीसरा यहाँ पर देखिए मुगल सम्राट को भी बहुत निम्न स्थिति में ला दिया गया था। चौथा नंबर देखिए यहाँ पर सैनिकों को जो यहाँ पर देखिए सैनिकों को जो चीज लगे हुए कारतूस दिए गए थे उनसे हिंदू तथा मुसलमान सैनिकों की धार्मिक भावनाओं को चोट पहुंची तथा विद्रोह भड़क उठा। तो यानी जो अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता आंदोलन के चार कारण हैं वो यही कारण है। देख सकते हैं स्टूडेंट पाँच नंबर पाने के लिए इतना इंपॉर्टेंट है, इस, इतना ही आंसर आप लोग लिख दीजिएगा, पाँच नंबर आपका कंफर्म है। उसके बाद में देखिए बीस नंबर क्वेश्चन, जो कि लघु उत्तरीय का ये शायद पांचवा क्वेश्चन हो जाएगा। देखिए, नमक कानून स्वायत्तता संघर्ष का, स्वतंत्रता संघर्ष का महत्वपूर्ण मुद्दा क्यों बन गया था, इसके बारे में बताइए। नमक कानून जो कि गांधी जी के द्वारा चलाया गया एक कानून है, नमक कानून स्वतंत्रता संघर्ष का महत्वपूर्ण मुद्दा क्यों बन गया था, पांच नंबर के क्वेश्चन का साथ में हमें बताना है और आंसर भी इसी तरीके से जबरदस्त बताना है। देखिए, नमक एक बहुमूल्य राष्ट्रीय संपदा थी जिस पर औपनिवेशिक सरकार ने अपना एकाधिकार स्थापित कर लिया था। गांधी जी की दृष्टि से ये एकाधिकार एक प्रकार की क्या है, चौतरफा अब क्या है, अभिशाप था। चौतरफा क्या था, अभिशाप था। ये जन सामान्य को एक महत्वपूर्ण सुलभ ग्राम उद्योग से ही वंचित नहीं कराता करता था या कराता था, अपितु प्रकृति द्वारा बहुतायत से उत्पादित संपदा का भी विनाश करता था। उसके बाद में देखिए, इसीलिए गांधी जी ने औपनिवेशिक शासन के विरोध के लिए नमक का प्रतीक रूप में चुनाव किया। शीघ्र ही नमक कानून स्वतंत्रता संघर्ष का एक क्या है, महत्वपूर्ण मुद्दा बन गया। तो 20 नंबर जो क्वेश्चन है कि नमक कानून स्वतंत्रता संघर्ष का महत्वपूर्ण मुद्दा क्यों बन गया था, वो यही कारण था, देख सकते हैं। 20 नंबर क्वेश्चन का हमने आंसर दे दिया है। उसके बाद में देखिए, ज़्यादा जानकारी के लिए जैसा कि हमने बताया, आप आराम से वीडियो को रोक कर देख सकते हैं। 21 नंबर क्वेश्चन है और जो कि आखिरी सात क्वेश्चन है। देखिए, महात्मा गांधी को ऐसा क्यों लगता था कि हिंदुस्तानी राष्ट्रीय भाषा होनी चाहिए, जो हिंदुस्तान यानी हमारे इंडिया की राष्ट्रीय भाषा होनी चाहिए, महात्मा गांधी को ऐसा क्यों लगता था, ऐसा क्यों भ्रम था, इनके बारे में बताना है। तो सबसे पहले हमें परिभाषा दे देना है। देखिए देखिए संविधान सभा के सामने एक अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न राष्ट्र की भाषा को लेकर तथा गांधी जी को लगता था कि हिंदुस्तानी राष्ट्रीय भाषा होनी चाहिए। 1930 के दशक तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने यह स्वीकार कर लिया था, क्या ये स्वीकार कर लिया था कि हिंदुस्तानी को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा प्रदान किया जाना चाहिए। उसके बाद में देखिए, गांधी जी निम्न कारणों से हिंदुस्तान को राष्ट्रीय भाषा बनाने जाने के पक्ष में थे, यानी कुछ पॉइंट के थ्रू बताएंगे आपको। यहाँ पर देखिए, सबसे पहला है हिंदी, हिंदी और उर्दू के मेल से उत्पन्न हुई हिंदुस्तानी भारतीय जनता का एक विशाल क्या विशाल भाग की भाषा थी। उसके बाद में देखिए दूसरा, यहाँ पर दूसरा है हिंदुस्तानी विभिन्न संस्कृतियों के आदान प्रदान से समृद्ध हुई थी और इस प्रकार ये जन सामान्य की एक साझी भाषा बन गई थी। तीसरा देखिए यहाँ पर क्या है, हिंदुस्तानी में समय के साथ साथ अनेक स्रोतों से नए नए शब्दों और अर्थों का क्या समावेश होता होता गया था। इसके परिणाम स्वरूप विभिन्न क्षेत्रों के अनेक लोग इसे क्या है भली भांति समझ सकते थे। उसके बाद में देखिए चार नंबर, गांधी जी का विचार था कि राष्ट्रीय भाषा का एक ऐसी भाषा होनी चाहिए जिसे सभी लोग क्या है सरलतापूर्वक समझ सके। हिंदुस्तानी हिंदुस्तानी इस कसौटी पर खरी उतरी थी। तो यानी यही बताया गया था, यानी महात्मा गांधी जी जो थे इनके हिसाब से हिंदुस्तानी राष्ट्रीय भाषा होनी चाहिए ऐसा लगता था इनको, और इनके बारे में पॉइंट भी दिया हुआ है। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट जो हमारा छः क्वेश्चन था जो कि लघु उत्तरीय का था, पाँच नंबर का प्रत्येक प्रश्न था, हमने सारे का आंसर दे दिया है। सेम इसी तरीके से पेपर में भी पूछा जाएगा और इसी तरीके से आपको आंसर देना है। ये जो इसमें हम जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बता रहे हैं सारे को आपको क्वेश्चन विथ आंसर तैयार कर लेना है। एक प्रकार से समझ सकते हैं कि मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ, हालांकि ये पेपर है, पेपर इंपॉर्टेंट है, सेम पेपर ऐसे ही पूछा जाएगा सौ नंबर के पूर्णांक के साथ में। उसके बाद में देखिए यहाँ पर खंड घ आ गया है। खंड घ में देखिए विस्तृत उत्तरीय प्रश्न है कि कौन सा प्रश्न है डियर स्टूडेंट, विस्तृत उत्तरीय प्रश्न है। यहाँ पर देखिए बाईस नंबर क्वेश्चन, और गौतम बुद्ध के जीवन और उनकी शिक्षाओं पर प्रकाश डालिए। दस नंबर का एक क्वेश्चन है जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अथवा लगकर भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है, जैसा कि देख सकते हैं। चाहे आप बाईस नंबर क्वेश्चन बता लीजिए, आप नीचे वाला कि स्वतंत्रता आंदोलन में महात्मा गांधी की भूमिका का परीक्षण करें, इसके बारे में भी आप बता सकते हैं। तो बेसिकली क्या है, दोनों में से किसी एक को बताना है, दस नंबर आपको दिया जाएगा। उसके बाद में देखिए अगला तेईस नंबर क्वेश्चन, देखिए मुगल काल में कृषि और ग्रामीण अर्थव्यवस्था पर प्रकाश डालिए। मान लीजिए वो नहीं आ रहा है तो ये वाला कर लीजिए। मौर्य साम्राज्य के पतन के कारणों का उल्लेख कीजिए। फिर चौबीस नंबर क्वेश्चन देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन कब चलाया गया, इसके प्रमुख कारण क्या था, इसके बारे में बताइए। यानी टोटली क्या स्टूडेंट यहाँ पर देख सकते हैं, फिर अथवा इसमें भी दिया है, अमेरिकी गृह युद्ध ने भारत में रैयत समुदाय के जीवन को कैसे प्रभावित किया, इसके बारे में बताइए। टोटल आपका छः क्वेश्चन है, करना आपको तीन ही है, तीस नंबर दिया जाएगा, प्रत्येक प्रश्न पर दस नंबर दिया जाएगा। शब्द सीमा ढाई सौ से लेकर तीन सौ शब्दों में आपको देना है इसका आंसर। उसके बाद में देख सकते हैं स्टूडेंट इसका आंसर आपको कहाँ पर मिलेगा। हालांकि मैं इसका आंसर नहीं आपको बताने वाला हूँ, काफ़ी वीडियोज में कवर करा चुका हूँ। इसका आंसर आपके क्वेश्चन बैंक में मिला मिलेगा, चाहे जो भी आपने क्वेश्चन बैंक लिया है, छः का क्वेश्चन विथ आंसर आप लोग तैयार कर लीजिए। पेपर में आएगा तो इसका आंसर आपको लिखना है, पेपर में आ भी सकता है स्टूडेंट क्योंकि इंपॉर्टेंट है और आएगा आएगा। उसके बाद में देखिए खंड अड़ा आ गया है। खंड अड़ा में क्या पूछा गया यहाँ पर देखिए ट्वेंटी फाइव यानी पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित ऐतिहासिक तिथियों से संबंधित घटनाओं के बारे में बताइए। यानी यहाँ पर देखिए एक एक नंबर का आपका प्रत्येक क्वेश्चन है।
एक एक नंबर का 10 क्वेश्चन है, 10 नंबर आपको दे दिया जाएगा। यहाँ पर हमें क्या बताना है, इतिहास की ऐतिहासिक तिथि है कि भैया ऐतिहासिक घटना क्या है, ऐतिहासिक यानी इस दिन को क्या हुआ। जैसे यहाँ पर देखिए पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में क्या हुआ था स्टूडेंट, मैं आपको बता रहा हूँ। पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व को गौतम बुद्ध लुम्बिनी में जन्म हुआ था। गौतम बुद्ध जी का लुम्बिनी में जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ में। सेम उसी प्रकार से अठहत्तर ईसा पूर्व में कि कनिष्क का राज्यारोहण हुआ था ईस्वी में। फिर तीन सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ था गुप्त शासन का आरंभ, जो गुप्त जी है उनका शासन का आरंभ हुआ था। फिर चौथा चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में तलवंडी में गुरु नानक का जन्म हुआ था। सेम इसी प्रकार से इसका आंसर आपको देना है। और जो आपका क्वेश्चन बैंक होगा, क्वेश्चन बैंक आपको पता होगा student, question bank mastermind, Rajiv, Arihant या विद्या क्वेश्चन का जो भी क्वेश्चन बैंक है या बुक है, उसके पीछे वाले भाग में आपको ऐतिहासिक तिथि के बारे में मिल जाएगा। और जो मैं आपको बता रहा हूँ इसका आंसर उसी में मिलेगा, आप आराम से ढूंढ लीजिएगा, आपको बहुत ही ईजी तरीके से इसका आंसर मिल जाएगा। हालांकि मैंने चार का बता दिया है और सेम इसी प्रकार से इसका आंसर आपको मिल जाएगा, जाकर देख लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग तैयार कर लीजिए। हालांकि मैंने बहुत सारे जो ऐतिहासिक तिथि है इस पर हमने वीडियो बनाया हुआ है, तो वो वाला भी देख लीजिएगा और अपने बुक और क्वेश्चन बैंक वाला भी मिलाकर तैयार कर लीजिएगा। तो ये भी हमारा दस नंबर हो जाएगा, ऐतिहासिक तिथि के बारे में लिखना है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर छब्बीस नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर देखिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि दिए गए भारत की रेखा मानचित्र में निम्नलिखित स्थानों की चिन्ह द्वारा दर्शाइए तथा उनके नाम भी लिखिए। सही नाम तथा सही स्थान दर्शाने के लिए एक प्लस एक अंक निर्धारित है, यानी एक प्लस एक अंक आपको दिए जाएंगे सही नाम तथा सही अंक आपको दर्शाने के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट, आपको एक मानचित्र दिया जाएगा बोर्ड एग्जाम में जब आप जाएंगे इतिहास का पेपर देने, तो वहाँ पर आपको एक मानचित्र दिया जाएगा। वहाँ पर आपको क्या है, क्वेश्चन का आंसर लिखना है। आपको दस नंबर का है, पांच प्रश्न है, एक नंबर आपको मिलेगा जब कॉपी पे लिखेंगे और एक नंबर लिखेंगे जब आप मैप में दर्शाएंगे। टोटल आपका एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा। तो यहाँ पर देखिए जैसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है, मैं दिखा दूं, वह स्थान जहां महावीर स्वामी का जन्म हुआ था, तो वैशाली में इनका जन्म हुआ था। वैशाली कहाँ पर है, बिहार में है। तो इसको क्या है, वैशाली आप कॉपी में लिख देंगे। बिहार कहाँ पर है, बिहार के वैशाली में आपको लिखना है, मानचित्र दिया जाएगा, वहां पर आप दर्शा दीजिए, एक नंबर आपको बहुत ही इजी तरीके से मिल जाएगा। मानचित्र इतिहास का कैसे भरना है नहीं आपको पता है तो वीडियो जाकर देख लीजिए, या आप क्या है सर्च कीजिएगा किस पर, class 12 इतिहास का मानचित्र कैसे भरें, यूट्यूब पर भी सर्च करेंगे तो आपको हमारा ही वीडियो मिलेगा। उसके बाद में देखिए दूसरा है, सिंधु सभ्यता का वह स्थान जहां बंदरगाह स्थित है, तो वो लोथल है जो कि गुजरात में है, वहीं पर इसका बंदरगाह स्थित है।
तीन नंबर है, वह स्थान जहां कुषाण शासकों की विशालकाय मूर्तियां मिली। तो विशालकाय जो मूर्तियां मिली वो मथुरा मिली मिली कहाँ पर मिली स्टूडेंट? वो मथुरा में मिली। चौथा देखिए, वह स्थान जहां पहली बार राष्ट्रगान राष्ट्रगान जो जनगणमन है वो गाया गया था, तो कलकत्ता में गाया गया था, जो कि अब कोलकाता हो चुका है। उसके बाद देखिए पांचवा क्वेश्चन, आखिरी क्वेश्चन है, वह स्थान जहां से गांधी जी ने नमक सत्याग्रह शुरू किया था, तो वो दांडी गुजरात हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट, हमने पांचों प्रश्न का आंसर दे दिया आपको। मैप में कैसे भरना है वीडियो हमारा देख देख लीजिएगा, हमने काफ़ी सारे वीडियोज बनाए हैं। और आप लोग इंपॉर्टेंट हमारा इक्यासी वाला टॉपिक नहीं वीडियो देखी है, इक्यासी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक वीडियो, तो जाकर जरूर देख लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।